उत्तरप्रदेश की कानून व्यवस्था के बारे में निरंतर आप भी सवाल पूछते रहे हैं और हम भी मुद्दे उठाते रहे हैं, सवाल उठाते रहे हैं, कानून व्यवस्था उत्तरप्रदेश की भयाव है, विशेश सत्र का एजेंडा कब क्लियर नहीं हुआ, बताएं का बहुत स्पष्ट स्थान है जब ये बात इन्हें चुनोती देकर बताई गई तो मजबूरन इन्हें आज ये सफाई देनी पड़ी नमस्कार साथियों आज एतिहासिक भारत जोड़ो यात्रा की पहली वर्षगांट पर मैं भारती राष्ट्री कॉंग्रेस की की तरफ से भारत की तरफ से इंडिया की तरफ से हिंदोस्तान की तरफ से लाखों निस्वार्थ और निडर भारतियों का धन्यवाद करता हूं जिन्होंने ना केवल कदम जोड़े जिन्होंने दिल जोड़े और ये यात्रा 145 दिन 4000 किलोमीटर ये सब आंकड़े आपके पास हैं लेकिन ये यात्रा मुझे नहीं लगता कि मीलों और किलोमीटरों में ना पी जा सकती ये यात्रा सैक्डों भाषाएं लाखों आहें करोडों उम्मीदें इन सब के रास्ते से होती हुई भारत के दिल में समा गई ऐसे भारत को जोड़ा गया ऐसे दिलों को जोड़ा गया हमारे प्रेणा स्रोत श्री राहूल गांधी के लिए यात्रा अभी समाप्त नहीं हुई है भारत के लिए यात्रा अभी समाप्त नहीं हुई है, यात्रा अभी चल रही है, कभी लद्दाख में ये यात्रा दिखाई देती है, कभी मनिपुर में ये यात्रा दिखाई देती है, कभी आजादपुर मंडी में मजदूरों के साथ बैठ कर ये यात्रा का आनंद लिया जा और कुछ दिनों पहले सुनाई दिया कि विदेशों की कुछ यूनिवर्सिटीज में इस पर पीएच दी तक करने की सोचा जा रहा है कि आखिर कैसे यह यातरा संभव हुई क्या इसके माइने थे क्या इसका उद्देश्य था और किस तरहें का आत्मविश्वास उन लोगों म में रहा होगा जिसने जिद रखी कि नहीं में पूरा चार हजार किलोमीटर चलूंगा और भारत को जोड़ूंगा जोड़ते वे देखूंगा भारत जोड़ो यातरा का इतिहास स्याही से नहीं लिखा जा सकता यह पसीने से लिखा गया है आज जब हमें एक साल पूरा हुआ है भारत जोड़ो यातरा का हमें वो सारे नजारे द्रिश्य वो मंजर याद आते हैं जब बरसात, बर्फ, सर्दी, गर्मी, आंधी, तूफान, सब कुछ झेलते हुए इस देश को अलग-अलग रंगों में हम सब ने देखा आप सबने भी देखा, आप में से कुछ लोग, कुछ चेहरे में देख रहा हूँ जो लगातार चले भारत जोड़ो यातरा में आप सब को भी बढ़ाई और आप अपनी आने वाली पीडियों को बता पाएंगे कि आप इस एतिहासिक पल का हिस्सा थे यह बहुत गर्व की बात है हम सब के लिए, शडियंत्र बहुत हो रहे हैं, उस वक्त भी हुए थे जब भारत जोड़ो यातरा चल रही थी इसको विफल करने के प्रयास, मीडिया इसको न दिखा सके वो सारे शडियंत्र, लेकिन मीडिया ने भी दिखाया, आप लोगों ने भी दिखाया, विफल तो खेर नहीं कर पाए, यह लोग ना कर पाएंगे तकलीफ किसको थी, एक जुड़ा हुआ भारत किसको परिशान कर सकता है, आज जब एक साल पूरा हो गया भारत जोड़ो यातरा को, तो यह सवाल बहुत जादा महें तुपुर्ण होता है, क्योंकि यह सवाल देश के भविश्य के साथ जुड़ा हुआ है, देश के वर्तम से भिड़वा रहे हैं कौन है वो ताक्ते हैं कि सोना हो या गोल्ड हो हिंदी में बोलो या अंग्रेजी में कीमत थोड़े बदल जाएगी तो ये जो शड्यंत्रकारी ताक्ते हैं इनका चहरा बेनकाब हम एक राजनितिक दल हैं हमें करने की आविशक्ता नहीं है आप मीडिया है आपको करने की आविशक्ता नहीं है प्रत्येक भारतवासी इस चहरे को पहचान चुका है जो भारत को इंडिया से लड़वाना चाहता है हमारी सबकी जिम्मेदारी आप सबकी जिम्मेदारी इन ताक्तों को पहचानने की इनको बेनकाब करने की और भारत और इंडिया को आगे बढ़ाने की है जुड़ेगा भारत, जीतेगा इंडिया, ये एक हम सब के दिलों में बैठ गया है नारा ये एक तीर्थियात्रा थी और ये तीर्थियात्रा है, तीर्थियात्रा कभी समाप्त नहीं होती तीर्थियात्रा हर यात्रा का प्रारंब होती है शुरुवात होती है वो खत्म कभी नहीं होती हम में से कई लोगों को इस वभाग के प्राप्थ हुआ कि हम इस तीर्थियात्रा का हिस्सा बने कुछ राहुल जी की तरहें पूरे 4000 किलोमीटर कुछ मेरी तरहें 1100-1200 हो हुआ आप सबको बहुत-बहुत बधाई और यह आपको हम वचन देते हैं यात्रा यात्रा के आदर्श यात्रा की प्रेरणा यात्रा के उद्देश्य निरंतर्ता में जारी रहेंगे हुए हैुए। इस भyr मैंज इस्तर अजयर से आरकांज घृ यात्रा यृ बार यृट् marketing प्रीजस्ट अबस्टिस्पते इस्ट्रिक मोम्मिंट, Mr. Rahul Gandhi, अस्तिन्ट इंपर वीट्रा प्रीटरा प्रीटरा भूज क्यूस्टूम थो कॉन झान अंद, in the various dreams, aspirations, tears, smiles, hopes of millions of Indians who communicated with our leaders in different languages, through different expressions. That's how hearts came together, that's how feet came together, that's how hopes came together, that's how India came together, that's how Bharat came together. Even now you can see this journey continues, sometimes in Ladakh, sometimes in Manipur, sometimes in Azadpur Mandi, sometimes in the motor mechanics shop. The idea is to comprehend what is it that unites India, what is it that brings us all together despite our various differences of languages, religions, caste, so on and so forth. That idea will continue. However, there are forces and there have always been forces that have tried to stop India from uniting, that feel threatened to see a united India. Who are those forces? We don't have to respond to that question, you don't have to find out the answer, everyone knows the answer. These are the forces that are trying to divide Bharat and India. Can you believe this? Whether you call it gold or Sona, the price, the value would not change. Whether you buy petrol from Bharat petroleum or Indian oil per litre, the price remains the same. So who are those forces and why are they bent upon dividing India and Bharat? This is a question which every single Indian knows the answer for and will teach these forces a lesson of their lifetime. Every generation has taught these forces a lesson. Whether it was Mahatma Gandhi's generation, whether it was our generation, whether it's this generation, whether it's the next generation. A lot of you journalists participated in this Yatra. I can see some of these faces, recognize them who were there all through. We in the Congress party thank you all and congratulate you for being a part of a very important milestone of history. We are told that certain universities abroad are planning to have Ph.D. on Bharat Jodo Yatra, on what inspired Rahul Gandhi to undertake something as difficult as a 4,000-kilometer Yatra. Our task is not easy. Your task is not easy. We are fighting against resource-rich forces who are out to destroy this country and divide this country. But our slogan is, Our slogan is, This slogan inspires us all. Your questions please. Part 2 You talked about part 2 You talked about part 2 You talked about part 1 and part 2 It is not possible The攻 few Part 1 Part 2 Part 1 Part 2 Part 1 Part 2 बज़े तक एक पद्यात्रा निकाली जाएगी जिसकी परिनती एक सभा में होगी ये हर जिले में ये कारिक्रम भारती राष्टी कॉंग्रेस की तरफ से आयोजित किया जा रहा है इसमें लोग जुड़ रहे हैं ज़रूरी नहीं है वो हमारी पार्टी के सदस्य हो लेकिन लो लेकिन दिल्ड बूर रहे है जायो रहा है इसमेशन लोगों में देल्ली जाएगा जिसरूप एक पर कारिक्ष पार्टी के लोगों में लोगों में लुड़ रहा है कि छिस वरूप में आपकर का इसमें चर्चा हुई इसमें चर्चा हुई बहुत हमारे कई नेताओं का मन है कि इस तरह की यात्रा हो अंतिम निर्णे कॉंग्रेस अध्यक्ष को लेना होता है तो निर्णे जब हो जाएगा अनुमती जब मिल जाएगी तो आपसे भी जरूर साजा करेंगे बहुत बड़ा बर्निंग इशु तो चाइना खुद है चली अच्छा है माना उन्होंने कि वो भी एक बर्निंग इशु है यह हमारे हमें कोई नहीं वह तो चीन का यह ग्लोबल टाइम्स तो 2014 के चुनाव में लगातार लिखता था कि मोदी जी को जीतना चाहिए यह मोदी जी के जीतने से चीन को बड़ा लाब होगा यही ग्लोबल टाइम्स कहता था 2014 में को मोदी जी जब जीतनें तो चीन की कंपनीों को को बड़ा लाब होगा यह ग्लोबल टाइम्स कहता था चीन का तो उस ग्लोबल टाइम्स से मुझे कोई टिपड़ी नहीं करनी है कि प्रधान मंस्री ने कहा है कि सनातन धर पे विपक्ष को विपिटिंग रिप्लाइग देना चाहिए प्रॉपर रिस्पॉन्स वीजेपी वाले दे और उसी पर अब यह राज़ा पुल दिए कि हुद्रेनी दिने कम बोलाता है है और एक वाइरस है जहां तक भारती कॉंग्रेस का सवाल है हम बहुत स्पश्ट तौर पर यह कह चुके हैं और फिर से दोहरा रहे हैं इस तरह की टिपणियों के हम साथ नहीं है भारती राष्ट्रिय कॉंग्रेस हर धर्म को हर सोच को साथ लेकर चलने की इतिहास रखती है और समझती है कि यह देश एक सतरंग की देश है सबका जहां एक स्थान है कि किसी को कम दिखाना किसी को जाधा दिखाना ना यह समविधान इसकी अनुमती देता है न भारती राष्ट्री कांग्रेस की ऐसी कोई परंपरा है इसलिए हम इस तरह की टिपणियों के साथ बिलकुल सहमत नहीं है the Indian National Congress the Indian National Congress has always believed in Sarva Dharma Samhav wherein every religion, every faith has its space no one can treat any particular faith as less than another faith iment अबस्टेशों स्ड़कित अजसन एंचे लासम इस अज़में नासमे इन तुन कर्स डे साज फ्यू एंचेश। ख़से बीटर समय ख़सित्वेकर जूत्षिति ओस ठीज हैनन थे। पुरी סटलिने पिसे चांटयों कि आला सेरह सम्साब्सुटूं तैन को खदेये और गुड नांस पालने कि थी मार्से फ्युोंक पर देरिंड विनने लिद्स अजैगे बेंयर अजैन। वच्वशच फिविस्ट नियून्स निवादी नियू किस्टैन. यह रही नियू काफ क्वार राष्ट था। यह रहत अभी टो राष्ट किस्तून में विद्यूस टूँशे सक्ट रश्चिटूटूटूट. But every single member of the India Alliance has immense respect for all faiths, for all communities, for all beliefs, for all religions. आप उस चीज़ को कैसे ट्विस्ट करते हैं वो आप जानिये, कौन कैसे ट्विस्ट करना चाहता है वो आप जानिये, लेकिन भारती राश्ट्री कॉंग्रेस, ना केवल भारती राश्ट्री कॉंग्रेस, इंडिया अलायंस का हर सदस्य, हर जाती, हर धर्म, हर सोच का उतना ह ही आदर करता है जितना की सम्विधान आदर करता है इस तरह की हल्की बाते हल्की टिपनिया न हिंदू धर्म करता है ख़ंद करता है उत्तरप्रदेश की कानूं व्यवस्था के बारे में निरंतर आप भी सवाल पूछते रहे हैं और हम भी मुद्दे उठाते रहे हैं सवाल उठाते रहे हैं कानून व्यवस्था उत्तरप्रदेश की भयाव है राजनेतिक प्राथमिक्ताएं सरकार की क्या है यह हमें नहीं मालूम लेकिन जो सड़क पर दिखता है जो गाउं देहात में दिखता है जो शहरों में दिखता है उससे यह समझ में आता है कि कानून व्यवस्था ध्वस्थ हो चुकी है कमाल की जवाब दिया इनों ने साब विशेश सत्र का एजेंडा कब क्लियर नहीं हुआ बताएं जरा कोई असेंबली हो या पार्लेमेंट हो अगर विशेश सत्र बुलाया जाता है तो विपक्ष को बताया जाता है उससे चर्चा की जाती किसाब इन मुद्दों पर विशेश सत्र है मैं दिल्ली असेंबली जिसका मैं पंद्रा साल तक सरकार का हिस्सा रहा तो मैं उसका आपको उधारन देता हूं जब दिल्ली से इंडस्ट्रीज को रिलोकेट करना था सुप्रीम कोर्ट का ओडर था तब शीला दिख्षित सरकार ने विपक्ष को साथ बैठा कर चर्चा की और तय किया कि एक विशेश सत्र बुलाना होगा जिससे कि हम मिलकर एक आवाज उठाएं और सुप्रीम कोर्ट से कुछ और महलत मांगे यह हुआ सुप्रीम कोर्ट से महलत मिली जब सी एंजी की गाडियां लानी थी और डीजल की गाडियां हटानी थी तब भी सुप्रीम कोर्ट का एक आदेश था तब भी एक विशेश सत्र बुलाया गया दो तो मुझे अभी याद आते हैं शायद कानून विवस्ता क को लेकर भी एक विशेश सत्र दिल्ली एसेमली में बुलाया था हर बार जब विशेश सत्र बुलाया जाता है विपक्ष के साथ एजेंडा साजह किया जाता है अगर प्रलाज जोशी को इसका ग्यान नहीं है तो उसमें मैं आपको क्या जवाब दूँ पहले इनको कहिए अपना संगठन को रेजिस्टर कराएं यह बाई वन गेट वन फ्री क्यूं है बीजेपी को वोट दो संग मुफ्त में मिलता है यह क्यूं है नंबर एक नंबर दो अखंड भारत करने वालों के जो वैचारिक पूर्वज थे वो गोलवाल कर हो उनका क्या उनकी क्या भूमिका थी भारत के विभाजन में इस पर हम मोहन भागवत को आमंत्रित करते हैं आहें जरा डिवेट कर लें चुनौती देते हैं आईए यह यह इनके जो वैचारिक पूर्वज थे मुंजे जी उनकी क्या भूमिका थी भारत के विभाजन को लेकर उस पर चर्चा कर ले या इनके जो वैचारिक और राजनेतिक पुर्वच थे हिंदु महसभा उनकी क्या भूमिका थी 1942 के बाद भारत छोड़ो अंदोलन के दोरान जब ये सरकारों का हिस्सा बने तब उनकी क्या भूमिका थी आज भारत में 15-16 प्रतिशत मुसल्मान इनसे बढ़धास्त नहीं होते अखंड भारत में 45% होंगे पूछे इनसे क्या करेंगे तो ये बिना सोचे समझे बोलने की इनकी बड़ी पुरानी आदत है राम माधव कुछ और बोलते हैं अखंड भारत पर आजकल तो अखंड भारत वाले मुद्दे पर रसेस जो है वो खंडित है अखंड रसेस नहीं है इसमें आरेसस में भी अलग-अलग विचार हैं वैसे आरेसस विचार के मामले में नहीं जानी जाती प्रचार पे जाना जाती है लेकिन आजकल टीवी पे विचारक भी दिखने लग गए साब संग के विचारक संग में विचारक कब से हो गए संग में तो सिर्फ प्रचारक होते है चलिए सोचना शुरू किया इन्होंने रही बात आरक्षन की जो पहला प्रहार सम्विधान पर इन्होंने रखने की कोशिश की मारने की कोशिश की पिछले हफते इंडिया भारत यह सारी जो बाते शुरू की इसी हफते यह प्रहार सम्विधान की आरकिटेक्चर पर है यह प्रहार आरक्षन पर है सीधा सीधा प्रहार आरक्षन पर है यह बात इन्हें समझ में आई कि पूरा देश समझ रहा है यह क्या कर रहे हैं यह आपको और मुझे बताना नहीं पड़ेगा कि यह भारत और इंडिया का विवाद क्यों पैदा किया गया क्यों आर्टिकल्स लिखवाये जा रहे हैं कि सम्विधान को री राइट करना चाहिए सम्विधान का बेसिक स्ट्रक्चर बेसिक स्ट्रक्चर को भी उस पर भी सवालिया निशान क्यों उठाये जा रहे हैं सरकार के जो intellectuals हैं सरकारी intellectuals द्वारा यह प्रहार बाबा साहब अंबेटकर द्वारा लिखित सम्विधान की आत्मा पर है जिस आत्मा में आरक्षन का बहुत स्पष्ट स्थान है जब यह बात इन्हें चुनोती देकर बताई गई तो मजबूरन इन्हें आज यह सफाई देनी पड़ी लेकिन इनके दिमाग में यह शडियंत्र जारी है और यह आज से नहीं चल रहा है यह शडियंत्र समिधान जब लिखा जा रहा था यह शडियंत्र तब से जारी है इस तरह का तो बड़ी प्रदान मंत्री ऐसा चूइमुई प्रदान मंत्री उनकी पार्टी को कोई कुछ कह दे तो अपमान हो गया यह इतना डेलिकेट क्यों है हमारे प्रदान मंत्री क्या बात हो गई क्यों परिशान हो जाते हैं कि इनसे पहले भी जो आते थे ऐसे वोट लेकर जीत कर आते थे और जब वोट नहीं मिलते थे हार जाते थे लेकिन कोई ऐसा चूइमुई नहीं था कि सावारे मेरा अपमान हो गया मेरा अपमान हो गया प्रदान मंत्री को कि थोड़ा मजबूत बने हैं कि हम बड़े स्पष्ट तौर पे कह चुके हैं कोलार की जो का जो भाषन था अप्रेल 2023 का राहुल गांधी जी का जिसमें भागी दारी सुनिश्चित करने के लिए संख्या का होना आविशक है जिसमें नीती निर्दारण के लिए समाज के हर वर्ग की संख्या का आभास होना चाहिए इसलिए जाती जंगणना की बहुत पुर्जोर मांग राहुल बात आती हैं जो सबसे महत्वपूर्ण बिंदू है वो जाती जनगरना है कि कि बोलिये ना पूछे ना बात कॉंग्रेस पार्टी के देखने की नहीं है बात कॉंग्रेस पार्टी के देखने की नहीं है बात यह है कि देश देख रहा है इतना बड़ा आयोजन हो रहा है एक रोटेशनल प्रेसिडेंट्शिप जो हमारे देश को मिली है उसमें आपने इवेंट बहुत अच्छा किया है लेकिन दो महत्वपूर्ण देश राष्टाध्यक्ष इसमें नहीं आ रहे हो तो सवाल उठेंगे और जवाब की उम्मीद भी होगी हमारे विदेश मंत्री बड़े काबिल हैं पड़े लिखे हैं खुद विदेश मंत्राले में पहले कारिरत भी थे आज कल थोड़े बदले बदले नजर आते हैं उमीद है कि अपने विभाग पर भी कुछ कहेंगे हर जगे हर विशे पे कुछ न कुछ बोलना उनको अच्छा लगता है खास्त और पे नसीहत देना उन्हें बहुत अच्छा लगता है हम उन्हें नसीहत देना चाहते हैं कि साब जड़ा प्रधान मंत्री इतना करोडों का खर्चा करके इतने बड़े-बड़े आयोजन करें तो आपका एक एक जिम्मेदारी आपकी बनती है as a minister कि आप ये सुनिश्चित करें कि तमाम राष्ट्रा धक्ष इसमें शामिल हो और भारत को जो rotational presidency हमें मिली है वो उसका कुछ लाब हो भारत को भी the rotational presidency that India has had the honor of getting of G20 very good events being organized at a large scale but the absence of two very important countries heads of states is something which gives rise to a lot of questions and and the and the hope that the minister of external affairs will respond to these questions dhaniwaad और कोई बाइट नहीं तो भी जो भी पूछना है पूछ लीजिए फिर निकलें you beth जाएंगे पांच मिनिट